हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एसएससी के द्वारा जीडी यानी कि कांस्टेबल की रिक्रूटमेंट को अनाउंस कर दिया गया है, जिसमें आप सीएपीएफ, एसएसएफ, राइफलमैन, इसके अलावा असम राइफल, सिपाही वगैरह की रिक्रूटमेंट देखोगे। इसके सिलेबस के बारे में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले मैं बता दूं, एप्लीकेशन का जो डेट है वो 27/10 यानी कि 27 अक्टूबर से लेकर 31 नवंबर तक चलेगा। काफ़ी सफिशिएंट टाइम है, बट I repeat, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ जल्द से जल्द अप्लाई कर दें, बाद में सर्वर डाउन होने और अलग तरह के प्रॉब्लम से बच पाओगे आप। और पेमेंट वगैरह करने की भी डेट आपको एक तक दी जाएगी, एक दो दिन आगे बढ़ा कर दिया जाता है। तो मैं तो कहूँगा आप जल्दी से जल्दी रिप्लाई I mean apply कर दें और वेट करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत वैकेंसी है, यह तो आप लोगों ने पता ही कर लिया होगा, बहुत सारी वैकेंसीज आई हुई है। मैं सिलेबस पे इस वीडियो में बात करूंगा और डिटेल सिलेबस के बारे में हम लोग जानेंगे कि सिलेबस क्या रहने वाला है इसका। तो देखिए, पार्ट ए में आपको जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग यानी कि जनरल इंटेलिजेंस पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा। सीधी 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 बात है। रीजनिंग के क्वेश्चन आपको मिलेंगे 20 और 20 में आपको नंबर मिलेंगे कितने, 40। और जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस से भी 20 नंबर पूछा जाएगा। जनरल नॉलेज आपको पता ही है जीके, और जनरल अवेयरनेस यानी कि करंट अफेयर से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा 20। और मैथमेटिक्स यानी कि गणित से पूछा जाएंगे 20 सवाल। और हिंदी या इंग्लिश दोनों में से कोई भी आप चुन लो, जो भी आपकी सब्जेक्ट जिस पे आपकी पकड़ मजबूत हो, वहाँ से 20 नंबर। अब देखिए, आप बोलोगे कि एक्चुअली आएगा कैसे सब्जेक्ट, तो मैं आपको सिलेबस पूरे डिटेल्स में समझा दूंगा। यहाँ से देख लीजिए, अगर आपने एक गलती कर दी तो 0.5 यानी कि आधा नंबर कट जाएगा आपका। लेकिन अगर आप एक क्वेश्चन को सही करते हो तो 2 नंबर मिलते हैं आपको। अगर एक गलत करते हो तो 0.5 नंबर आपके कट जाएंगे। याद रखिएगा, आधा नंबर आपका कट जाएगा। और एग्ज़ाम जो है सिर्फ हिंदी और इंग्लिश में कंडक्ट कराया जाएगा, किसी और लैंग्वेज में कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। अब देखिए, जनरल इंटेलिजेंस में क्या-क्या पूछा जाएगा। एनालिटिक एप्टीट्यूड और ability to observe and diagnose pattern, यानी कि चित्र वाले सवाल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, पैटर्न वाले सवाल जो है आपको देखने को मिल जाएगा। और क्वेश्चन जो है एनालॉजी पे नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पे 2 लिखा हुआ है, 4 लिखा हुआ है, 6 लिखा हुआ है, अगला टर्म क्या आएगा इस तरह के। ये तो मैंने इजी वाला बताया, वहाँ पे भारी वाले आपको देखने को मिलेगा। स्पाशियल ओरिएंटेड विजुअल मेमोरी यानी कि डिस्क्रिमिनेशन, फिगर वाला क्वेश्चन तो आएगा, अर्थमेटिक भी आएगा रीजनिंग में, और यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग नॉन वर्बल भी आपसे पूछा जाएगा, अर्थमेटिक नंबर सीरीज भी आएगा। जीके की अगर बात की जाए तो क्वेश्चन जो आपका पूछा जाएगा वो देखिए क्या-क्या पूछा जाएगा। देखिए, अगर मैं जनरल नॉलेज की बात करूं तो यहाँ से आप देख पाओगे करंट इवेंट्स यानी कि करंट अफेयर्स से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसमें तो कोई डाउट है नहीं, करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ में देखिए हिस्ट्री यानी कि इतिहास से क्वेश्चन पूछा जाएगा, स्पोर्ट्स यानी कि गेम वगैरह से, कल्चर से पूछा जाएगा, ज्योग्राफी से पूछा जाएगा, इकोनॉमिक्स सीन से पूछा जाएगा, पॉलिटी यानी कि जो पॉलिटिक्स चल रही है उसके बारे में पूछा जाएगा, भारतीय संविधान से प्रश्न आएंगे और रिसर्च वगैरह से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। मैथमेटिक्स की बात की जाए तो यहाँ पे नंबर सिस्टम जो संख्या है वो पूछा जाएगा। कंप्यूटेशन ऑफ होल नंबर यानी कि पूर्ण संख्या, डेसिमल यानी कि डेसिमल से क्वेश्चन पूछा जाएगा, फ्रैक्शन यानी कि भिन्न से सवाल पूछे जाएंगे, रिलेशन बिटवीन नंबर, नंबर से भी सवाल पूछा जाएगा, फंडामेंटल और जो ऑपरेशन है परसेंटेज से भी सवाल पूछा जाएगा, रेशियो प्रोपोर्शन से यानी कि अनुपात समानुपात से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, एवरेज यानी कि औसत, इंटरेस्ट यानी कि आपका जो ब्याज है सूद वाला क्वेश्चन वो पूछा जाएगा, प्रॉफिट लॉस यानी कि लाभ हानि, डिस्काउंट यानी कि छूट, मेंसुरेशन यानी कि क्षेत्रमिति, टाइम एंड डिस्टेंस यानी समय और दूरी, रेशियो एंड टाइम से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, टाइम एंड वर्क से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर वीडियो आपने यहाँ तक देखी है तो आप लोगों से कमेंट में जय हिंद में आप लोगों से चाहूँगा कि आप लोग कमेंट में जय हिंद जरूर लिख दें, ताकि मुझे पता चल सके कि वीडियो आपने यहाँ तक देख लिए। भारत माता के लिए जय हिंद एक बार जरूर लिख दें कमेंट बॉक्स में। आगे देखिए हिंदी या इंग्लिश में क्या पूछा जाएगा, तो देखिए हिंदी में आपको जो बेसिक समझ है ना, सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाएगा पैराग्राफ, वहाँ पे पूरे टेक्स्ट लिखे होंगे, I mean जो पूरा लिखा होगा यहाँ पे कोई छोटी सी कहानी दे दी जाएगी और नीचे आपसे वही दो चार पांच सवाल पूछ लेंगे, आपको बताना है कि क्या-क्या सही है या नहीं। और देखिए कुछ और बातें देख लीजिए, फिजिकल में जो है आपको पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में दौड़ना है और वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर जो है छः मिनट में आपको पूरा करना है, छः एंड हाफ मिनट में, साढ़े छः मिनट में। फीमेल के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर है और आठ सौ मीटर है स्पीड वाले में। तो ये चीज़ें ध्यान में रखिएगा। ये सब आपका हाइट जो है एक सौ सत्तर कम से कम होना चाहिए, महिलाओं के लिए एक सौ सत्तावन। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। टेन पास कोई भी इसे अप्लाई कर सकता है। वीडियो जैसा लगा हो कमेंट करके आप अपना राय रख सकते हो। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.